नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के संपूर और सटिक राशी फल में आपको कोई पहले से समस्या चल रही थी, तो वहें आपके कश्टों को बढ़ा सकती है मानसिक चिंता कम रहेगी, आप अपने कामकाची योजना पर घ्यान केद्रित कर सकते है व्यपार से जुड़े हुए व्यक्तियों को अच्छा लाब मिलने के योग है प्राइविट नोकरी करने वाली वैक्तियों को प्रमोशन मिल सकता है आज आप व्यपार में यदि कोई नए योजना की शुरुआत करेंगे, तो वहें आपको अच्छा मुनाफ़ा दे सकता है अनुभूफी लोगों के मार्क दशन से आप अपने करियर में आगे बढ़ेंगे आप मैथपूर मामलों में फैसला लेने में सक्षम रहेंगे माता पीता की तब्यत में सुधार आएगा, विधारतियों का मन पढ़ाई लिखाई में लगेगा अगर आपने पहले निवेश किया है तो अच्छा फायदा मिल सकता है आज आपको लिंदेन के मामलों में साथ्यानी बर्टने होगी, अन्यता नुकसान हो सकता है दोस्तों के साथ घूमने फिनने की योज ना बना सकते है, धाम पते जीवन में सुप मिलेगा जीवन साथी आपके भावना को समझेंगे मिथ उनराशी आज वेपार शेतर से जुड़ा हुए व्यक्तियों के लिए दिन बहुत अच्छा नजर आ रहा है परिवार के सदस्यों के साथ किसी मंदिर अथवा धार्मिक यातरा पर जा सकते है माता पिता का अशिवाद लेकर जो भी नया काम शुरू करेंगे उसमें निश्चत रूप से सफलता हासिल होगी जीवन साथी की बातों का आज आप पूरा मन रखेंगे और उनके लिए कोई गिफ्ट लेकर आ सकते है आज आपको छोटे मुटे निवेश करने से बचना होगा यदि आप बड़ा निवेश करेंगे तो वेव भविशे में आपके लिए अच्छा साबित होगा कारे शेतर में बड़े अधिकारियों के किरपा दī्ष्टी बनी रहेगी समाज में मान प्रतिष्टा बड़ेगी करक राशी आज आप अपने परिवार के सदस्दों के साथ सथ साथ सज़ाधा वेक्त वेक्तित करेंगे घर के छोटे पच्चों के साथ मोज मस्ती करते हुए नजर आएंगे, घरेली जरूरतों की पूर्ती होगी आपकी कमाई अच्छी रहेगी, किसी पुराने निवेश का अच्छा फायदा मिल सकता है अनुभवी लोगों के साथ उठना बैठना होगा, समाजिक शेत्र में आप अपने अलग पहचान बनाने में सफल रहेंगे दोस्तों के साथ अगर किसी बात को लेकर मतबेत चल रहा था तो वैख खत्म हो जाएगा आप अपने अधुरी कामों को पूरा कर लेंगे काफी लंबी समय से अटका हुआ पैसा वापस मिलेगा, बिजनस में अच्छा मुनाफ़ा मिलने के योग है विदार्तियों का मन पढ़ा ही लिखाई में लगेगा सिंख राशी आज आपके जीवन में कोई बदलाब देखने को मिलेगा विजन परिसित्यों में आपको धैरे बनाए रखना होगा आप अपने रुके हुई कामों को समय पर पूरा करने में कामियाब रहेंगे विवाय योग्य व्यक्तियों को विवा के उत्तर प्रस्ताव मिलेंगे घर में महमानों का आगमन हो सकता है जिससे घर का माउल खुशवाल बनेगा बिजनिस में आज आप अपने लक्षे को पूरा कर देंगे और आपकी संपत्ति में इजाफा होता हुआ नजर आया रहे सुराल पक्ष में बहतर संबंद बढ़े रहेंगे परिवार में किसी मागली कारे की तयारियों पर पूरा ध्यान देंगे घर के बड़े बुशवगों की सला के लिए कारगर साबित होगी कन्या राशी होगा राजनेती के शेत्र से जुड़े हुई व्यक्तियों को अच्छी काम्याभी मिल सकती है तोला राशी आज आप उर्जा से भर पूर रहेंगे जिसकी वज़ा से आप प्रती कारे को समय पर पूरा कर देंगे आप अपने मधुरवाणी से दूसरों का दिल जीतने में सफल रहेंगे आपको अपनी बहनत का उचित परिणाम हासिलोगा नौकरी के शेत्र में मन मुताबिक सफल्दा मिलने के योग बने हुए है अधिकारी आपसे बिहत प्रसंद रहेंगे नौकरी के साथ सब पार्ट टाइम कारी करने की योजना बना रहे है तो आपके इच्छा पूरी होगी परिवार में सुक शान्ती बनी रहेगी बही बहनों के साथ बहतर तालमेल बने रहेंगे वहान सुक किस प्राप्ती होगी मकान बनाने का सपना बहुती जल्द पूरा होता नजर आ रहा है विवायों के वैक्तियों को उत्तर विवा के प्रस्ताव मिलेंगे वरिश्यक राशी आज आपका दिन अनुकुल परिणाम लेकर आया है विदेश यात्रा के योग बने हुए है दूर संचार माध्यम से शुप सूचना मिल सुनने को मिल सकती है जिसे घर का माहुल खुशाल बनेगा मानसिक चिंता दूर होगी माताजी की तब्यत में सुधार आएगा पिताजी की मदद से आपका कोई अधूरा काम पूरा हो सकता है अगर आपने पहले किसी को पैसा उधार दिया है तो वापस मिलेगा आप अपने विरोध्यों को परस्त करेंगे प्रेम जीवन में सुधार आएगा बहुत जल्द आपका प्रेम विवा हो सकता है अज आपके सुक्स विदाओं में व्रिद्धी होती हुई नजरा रही है एक के बाद एक आपको लाब के कई मौके हाथ लग सकते हैं जिनें पैचान कर फाइदा उठाना चाहिए घर परिवार के सद्दसों के साथ अच्छा समय व्यतित करेंगे आप महतवपूर मामलों में फैसला लेने में सक्षम रहेंगे आपकी नई संपती प्राप्ति के अबिलाशा पूरी हो सकती है नौकरी में कारियत वेक्ति को आज किसी नई नौकरी के मिलने से प्रसनता मिलेगी कि यदि आपने पहले किसी को धन उदार दिया था तो वह आज आपको वापस मिल सकता है कारियशेत में आप अपनी जिम्यदारियों को बखोबी तरीके से निभाने में सफल रहेंगे बड़े अधिकारियों के किरपा दिश्टी बनी रही मकर राशी आज आपका दिन मिला जुला परिणाम लेकर आया है जो वैक्ति सरकारी यूजन में निवेश करने जा रहे हैं उनके लिए दिन अच्छा रहेगा विदार्तियों को कटिर विश्टी पर अधिक धन देने की आवशकता है कुम्भ राशी आज आपका दिन खुशाल वैतित होने वाला है आपके घर में किसी शुप मांगली कारेकरम का अयुजन हो सकता है जिसमें परिजनों और मित्रों का आना जाना लगा रहेगा आपको आज कोई सला अपने पिताजी से लेनी होगी और कारेशेत्र में भी आप अपने कामों को गती देंगे जिससे आप प्रसन रहेंगे समाजी क्षेत्र में मान प्रतिष्टा बढ़ेगी आपको अपने वाणियों व्यवार में सायम बनाए रखना होगा दामपत्य जीवन जी रही व्यक्तियों के लिए आज का दिन सुक में रहेगा व्यवार में कुछ योजनाओं को आज बल मिलेगा जीवन साती के साथ 72 तालमेल बना कर रखे किसी में परकार के बाद विवाद को बढ़ावा मत दीजे आपको अपनी जिमेदारियों पर ध्यान देने की ज़रूरत है व्यवार में कुछ आधुनी तकिनों को भी आप अपना सकते हैं जिससे आपका व्यवार बढ़ेगा प्रेम जीवन जी रहे व्यक्तियों के साती का रवया कुछ रूखा रहेगा जिसकी वज़ा से वह परिशान रहेगा विसम परिश्टितियों में आपको धैरे बनाय रखने की ज़रूरत है आज पैसों का उधार लेने मत कीजी अन्यता हानी हो सकती है